आप सब्सक्राइब नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागा थे टेक्निकल टूपरेश्च 7 में मैं हूँ शान और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊगा कि टेंपलेट क्या होता है और इसे कैसे यूज कर सकते हैं कैसे इसे अपलाए करते हैं कैसे इसे कस्टमाइज कर सकते हैं जैसे हमने पिछले वीडियो में देखा था कि लेयाउट क्या है और लेयाउट को आप कैसे एडिद करें तो इस वीडियो में आज मैं आपको सिर्फ टेंपलेट के बारे में बताऊगा तो चलिए शुडू करते हैं सबसे पहले आप अपने पेज पर लॉग इन हो जाएं नहीं है यहाँ से आप टेंपलेट टे क्लिक करें जैसे आप एक पेज पर आ जाएगे जिस पर कुछ टेंप्लेट के samples दी हुए है जैसे की simple dynamic view picture awesome watermark तो ऐसे कुछ इनके कुछ samples है जैसे आप कोई भी एक sample पर click करेगे तो यह एक live demo आपको बताएगा कि आपका blog वो थी template apply करने के बाद में कैसे दीखेगा तो अगर आप इस चीज़ से happy है तो आप यहां से direct apply to my blog पर click करिए तो यह template आपके blog पर apply हो जाएगी जैकिन अगर आपको इसे customize करना है तो आप यहां से customize भी कर सकते हैं जैसे कि देख सकते हैं मैंने एक template यहां पर apply करके रखा है अगर मुझे इस template का backup लेना है तो यहां से backup and restore क्रिक करके यहां से download template कर लोगा तो एक file create करेगा जिससे मैं इस template का backup लेलोगा और हमेशा कोई नया template apply करने से फ़ले आपकी previous template का ज़रूर backup लीड़े अगर मैंने कोई custom templates net से download किया है तो मैं यहां से choose file और वो template select करके then upload प्लिक करके इसे apply भी कर सकते हूं हम बात करते हैं हमारे ही इस template को अगर हमें इसे customize करना है तो आप कैसे करें तो आप यहां पर customize पर क्लिक करें अगर आप HTML का knowledge रखते हैं तो आप यहां से उसे edit कर सकते हैं हम customize करते हैं जैसे आप customize पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं customize interface आगया है आपके screen पर जो कि बहुत simple है यह आपका ब्लॉग तरीके से दिख रहा है और यहां से भी आप templates apply कर सकते हैं मैं background पर जाता हूँ तो background पर मींस यह जो मेरा जो log है इसके पीछे में जो background है वो मैंने यहां से डाला है मैं इसे remove करता हूँ जैसे आप देख सकते remove करने के बात में यह blue, cyan color का एक background आ गया है मैं यहां से इस पर click करता हूँ तो मुझे कुछ option मिलते है जो over the internet मुझे कुछ themes के हिसाब से pattern, nature इसके हिसाब से technology इनके हिसाब से कुछ background इनके पहले से block के to block के तरफ से मिलते है अगर मैं अपना खुद का कोई background डालना चाहता हूँ तो मैं upload image पे click करके यहां से choose file से click करके अपने PCI laptop से वो file select करके यहां से upload करके जिसे मैंने यह upload की इसे done कर देता हूँ यह apply हो जाएगा जिन उसके बाद में इसे alignment कैसे करना है आप left alignment करना चाहते हैं जिसे आप देख सकते हैं मेरा यह image left side में alignment middle में करना है तो आप अपने हिसाब से change कर सकते हैं जिन इसे tiling करना है horizontal रखना है vertical रखना है यह भी आप यहां से select कर सकते हैं जैसे मेरे इस block की theme आप देख सकते है red color maximum जगा पर use हुआ है क्योंकि मैंने red इसकेमाल किया है अगर आपको इसे change करना है तो आप यहां से main color theme पर click करके इसे change कर सकते हैं जैसे मैं अगर यहां से आपी green लेता हूँ तो मेरा यह सबकुछ word text links green color में हो जाएगी adjust width में जाएगे तो आप अपने block की width को change कर सकते हैं जैसे आप देख रहे हैं मैंने इसे कम किया तो यहां पर effect हो रहा है अगर आप इसे 1280 रखना चाहते हैं तो आप normal रख सकते हैं मैं आपको suggest pull करूगा तो आप pull रखिए then left sidebar अगर आपके इसमें left sidebar और right sidebar है तो यह आपको option दिखाएगा यहां से आप इस left bar का width कितनी रखनी है वो भी select कर सकते हैं और right bar एक है तो यहां पर मैंने जब यह select किया तो मुझे left and right का option अगर मैं यह select करता हूँ तो मेरा right sidebar जो है यह हट जाएगा और तुभी left bar मुझे दिखाएगा तो वैसे ही footer में मैंने यह दो का option select किया है इसलिए footer 1 और footer 2 दिखा जाए अगर मैं एक single करूगा तो सिप single footer मुझे दिखाएगा तो आप यहां से अपने अपने हिसाब से जो आपको सिलेक करना हो सिलेक करके यहां से आप आगे बढ़िए तर एडवांस में जब आप जाएगे तो आपको आपके ब्लॉक की सारी एडवांस सेटिंग में जाएगा जैसे पेस्टेक्स सबसे पहला option है तो यहां पे default font area है मैं अगर इसे जॉर्जिया करता हूँ या impact करता हूँ इसको आप देख सकते हैं मेरे description का font change हो गया इसी तरीके से मैं इसे बोल करना है नहीं करना है देन इनका font size भी पढ़ा सकता हूँ यहां से यह सिलेक्ट करके देट इस फॉन का color अगर मुझे change करना है जैसे आप देख सकते है text color मैं यहां से text color भी चेंज कर सकता हूँ जो आप देख रहे हैं इस वर यहां पर वो चेंज हो रहाए ज़ेस्ट कलर यह आपको सजेस्ट करेगा देन बैग्राउंड में जब आप जाएगे तो आउटर बैग्राउंड कालर हेडर बैग्राउंड पोस्ट बैग्राउंड यह भी आप यहां से चेंज कर सकते हैं लिंक में जाएगे तो आपके जो पेज़ पे जो लिंक रहेगी वह लिंक कलर आप चेंज कर सकते हैं लिंक कलर कैसी दिखनी है इसके बाद में अगर उसके कोई विजिट कर दिया तो वह कैसे दिखेगा और उसके बाद में अगर वह जैसे आप देख सकते हैं हमारा यहां पे लोग डाला हुआ है इसलिए हमें प्लॉग टाइटल नहीं दिखा रहा जिसलिए अगर आपके इसमें ब्लॉग टाइटल है तो वह भी यहांप इसको पॉलर जैसे अप कर सके हैं उसी तरीके से आप टैप टेक्स, टैप बैग्राउंड, पोस्ट टाइडल यह सब चेंज कर सकते हैं, जैसे आप पोस्ट टाइडल पर जाते हैं तो देख सकते हैं, मेरा यह एक फॉंड मैंने सिलेक करके रखा है, अगर मुझे इसे चेंज करना है और मैं इसे फॉंड बढ़ाना चाहता हूं, तो मैं यहां से इसका यह सब चीज़े चेंज कर सकते हूं, उसी तरीके से डाटा हेडर जो आप देख सकते हैं, यहां पर आपकी जो डेट हेडर, रिसी के आप देख सकते हैं, यहां पर जो जिरो पोस्ट इसकी जो कलर है, वो यहां से आप चेंज कर सकते हैं, जो पोस्ट gadget gadget के आप color यहां से जो title heading है इनके color चेंज कर सकते हैं footers इनके जो footer का यह पोर्शन आया है footer text इसे भी आप चेंज कर सकते है footer links यह जो link दिख रही है इस link का color मैं यहां से change कर सकते हैं कस्टमाइज HTML कोडिंग है अगर आप HTML के बारे में या CSS के बारे में ज़्यादर जाते हैं तो आप यहां से वो कस्टमाइज कोडिंग पेस्ट करके उसे भी अपलाय करके अपने प्लॉक पे अपलाय कर सकते जैसे अब यह सारी चीज़े देखने के अधर मैं इसे बैक्टू ब्लॉक पिजाता हूँ तो जैसे कि दोस्तों आपने देखा कि टेम्पलेट्स क्या है और कैसे आप टेम्पलेट्स का बैक अप ले सकते हैं और टेम्पलेट्स अपलाय करके उसे कस्टमाइज कर सकते हुआ तो अगर यह आपको फसंद आया है वीडियो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए तो कि मैं ऐसे ही कुछ वीडियो के साथ मैं ब्लॉक से रिलेटेड आगे हर दिन कुछ नया नया वीडियो अपलोड करता होगा